remedy जो आपके पूरे शरीर को nikharne का काम करेगी, आपके चेहरे को, आपके गर्दन को, हाथ पैर को निखारेगी, दाग धब्बे को दूर करेगी, skin को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाएगी। बहुत ही आसान सी रेमेडी है जिसे आप घर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको क्या करना है ना दोस्तों कि आपको एक खाली बाउल में लेना है नींबू यानी कि लेमन। नींबू जो होता है एक बहुत अच्छा टोनर होता है जो हमारे skin के पीएच लेवल को बैलेंस करता है। विटामिन सी इसमें बहुत अच्छा होता है जो हमारे skin को ब्राइटन करने के लिए, nikharne के लिए बहुत अच्छा है। इसका जो रिजल्ट है ना दोस्तों बहुत ही कमाल का आता है। एक बार अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका इसका रिजल्ट देख के हैरान हो जाएंगे। नेक्स्ट जो चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं दोस्तों वो है कॉफ़ी पाउडर, जो सन टैन को रिमूव करने के लिए और आपके skin को ब्राइटन करने के लिए और आपके skin में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। Coffee facial, coffee face mask, coffee face wash जैसे बहुत सारे प्रोडक्ट मार्केट में आ गए हैं, क्योंकि कॉफ़ी में ऐसे गुण होते हैं जो हमारे skin को में ग्लो लाता है, हमारे skin को टैनिंग से, डार्कनेस से बचाता है। दोस्तों आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट यहाँ पे हम लेंगे दोस्तों लगभग आधा चम्मच हनी यानी कि शहद। आठ हज़ार सालों से ये जो है इंसानों की बहुत हेल्प कर रहा है। ये हमारे skin को तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत रखता है, एंटी एजिंग भी होता है, skin में जो आपके रिंकल्स होते हैं उसको भी दूर करने में हेल्प करता है, skin में ग्लो लाता है और आपके skin को बहुत ही अच्छे से डिटॉक्स करता है। तो शहद का इस्तेमाल अपने जो भी फेस मास्क कुछ भी यूज़ कर रहे हैं उसमें आप ज़रूर ऐड किया कीजिए। थोड़ा सा हम यहाँ पे ना कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल लेंगे जो आपकी skin को मॉइस्चराइज करेगा। विटामिन ई भी बहुत अच्छा होता है कोकोनट ऑयल में और आपकी skin में ग्लो लाने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। एक बात आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई रेमेडी लगाते हैं उससे पहले अपने skin को अच्छी तरह से साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। अगर skin साफ़ नहीं होगी तो जो रेमेडी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका पूरा फ़ायदा आपके skin में नहीं जाएगा। तो अच्छे से पहले skin को साफ़ कर लीजिए, उसको आप पूरे चेहरे पे, गर्दन, हाथ, पैर पे इसको अच्छी तरह से इस तरह से मसाज करते हुए लगा लीजिए। अगर आप इसको रात में सोने से पहले लगा रहे हैं तो और भी अच्छा है, ओवरनाइट आपकी skin जो है वो हील होगी, रिपेयर होगी। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। Thank you.